Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ धनतेरस पूजा विधि। जी हाँ, धनतेरस की पूजा कैसे करें, सरल पूजा विधि और शुभ मुहूर्त। जी हाँ, किस मुहूर्त में आप धनतेरस की पूजा कर सकते हैं। धनतेरस 2022 जीवन का सबसे बड़ा धन उत्तम स्वास्थ्य है, इसीलिए आयुर्वेद के देव धन्वंतरि के अवतरण दिवस यानी कि धनतेरस पर स्वस्थ रूपी धन की प्राप्ति के लिए ये त्यौहार मनाया जाता है। 23 अक्टूबर को धनतेरस का त्यौहार मनाया जाएगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि धनतेरस की क्या है सरल तरीके की पूजा विधि। धनतेरस पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर चौवालीस मिनट से छः बजकर पाँच मिनट तक रहेगा। धनतेरस की पूजा विधि। इस दिन प्रातः उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर पूजा की तैयारी करें। घर के ईशान कोण में ही पूजा करें। पूजा के समय हमारा मुंह ईशान, पूर्व या उत्तर में होना चाहिए। पूजन के समय पंचदेव की स्थापना जरूर करें। सूर्यदेव, श्री गणेश, दुर्गा, शिव और विष्णु को पंचदेव कहा गया है। पूजा के समय सभी एकत्रित होकर पूजा करें। पूजा के दौरान किसी भी प्रकार का शोर न करें। इस दिन धन्वंतरि देवी की षोडशोपचार पूजा करना चाहिए, अर्थात सोलह क्रियाओं से पूजा करें। खाद्य, अर्घ, आचमन, स्नान, वस्त्र, आभूषण, गंध, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आचमन, तांबुल, स्तवपाठ, तर्पण और नमस्कार। पूजा के अंत में सांगता सिद्धि के लिए दक्षिणा भी चढ़ाना चाहिए। धनतेरस पूजा विधि। धनतेरस के दिन शाम के समय उत्तर दिशा में कुबेर, धन्वंतरि भगवान और माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। पूजा के समय घी का दीपक जलाएं। कुबेर को सफ़ेद मिठाई और भगवान धन्वंतरि को पीला मिठाई चढ़ाएं। पूजा करते समय ओम ह्रीं कुबेर नमः मंत्र का जाप करें। फिर धन्वंतरि स्रोत का पाठ करें। धन्वंतरि स्रोत पूजा के बाद भगवान गणेश और माता लक्ष्मी की भी पूजा करें। भगवान गणेश और माता लक्ष्मी के लिए मिट्टी का दीपक जलाएं, उन्हें फूल चढ़ाएं और मिठाई मिठाई का भोग लगाएं। धनतेरस के दिन यम के नाम की दीप जलाने की विधि।
दीप जलाने से पहले पूजा करें। किसी लकड़ी के बेंच या ज़मीन पर तख्त रख कर रोली से स्वास्तिक का निशान बनाएं। फिर मिट्टी या आटे की चौमुखी दीप को उस पर रख दें। दीप पर तिलक लगाएं, चावल और फूल चढ़ाएं। कैसा लगा आप सभी को हमारा धनतेरस पूजा विधि? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.